Subscribe कीजिए Scholar Elite Channel को और बेल आइकॉन को दबाइए लेटेस्ट educational videos सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम यहाँ पर बात करेंगे gs यानी कि general science test series का पार्ट 16, जिसके अंतर्गत पढ़ेंगे हम फिजिक्स, केमिस्ट्री और लाइफ साइंस के question, जो कि ALP technician, group D और RPF SI constable दोनों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पार्ट 16। पहला question हमारे पास कि भोजन महीनों तक खराब नहीं होता यदि उसे इस ताप पर संग्रहित किया जाए। 18 मतलब माइनस अठारह डिग्री सेल्सियस, पाँच डिग्री सेल्सियस, दस डिग्री सेल्सियस या फिर पच्चीस डिग्री सेल्सियस। तो उसको अगर हम माइनस अठारह डिग्री सेल्सियस पे रखते हैं तो भैया खाना खराब नहीं होगा आपका। तो उतना टेम्परेचर हम फ्रिज में तो मैनेज नहीं कर सकते, आपको ग्लेशियर में जाना पड़ेगा, सियाचिन ग्लेशियर जाइए और वहाँ पर आप इसको कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर टेम्परेचर माइनस थर्टी नाइन डिग्री तक चला जाता है। तो घर में संभव नहीं, इतना संभव है, फिर उसके लिए आपको वैसी मशीनें खरीदनी पड़ेंगी, महंगी महँगे इक्विपमेंट्स। अगला question है कि इनमें से कौन सी ऐसी गैस है जो हमारे ब्लड यानी कि हीमोग्लोबिन के साथ मिल जाता है और हमारे मौत का कारण भी बन सकता है? Sulphur dioxide, carbon dioxide, carbon monoxide या फिर ओजोन। तो वो है भैया कार्बन मोनोऑक्साइड, सीओ। सीओ जो है हमारे हीमोग्लोबिन के साथ क्रिया करके वो मिल जाता है और हमारे शरीर में जो है हमको मतलब वो मार भी सकता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं कि फ़ारेनहाइट पैमाने पर 100 डिग्री सेल्सियस पैमाने पर इसके बराबर होगा, यानी कि 100 फ़ारेनहाइट बराबर कितने डिग्री सेल्सियस यहाँ पर होता है। तो सीधे मैं इसका आंसर बताता हूँ, आंसर है 37.8 डिग्री। लेकिन आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि इसके लिए कौन सा फॉर्मूला यूज होता है, क्योंकि जब मैंने फिजिक्स पढ़ाई थी, फिजिक्स में मैंने इस फॉर्मूले को बहुत अच्छे से डिराइव करके बताया था मैंने, ठीक है। तो वो आपको यहाँ पर कमेंट करके मुझे बताना है। जितनों ने भी ये फिजिक्स का सीरीज डिटेल एनसीईआरटी वाला देखा था तो उसमें मैंने ये फॉर्मूला बताया था, तो उसमें डिराइव करके मैंने पूरा बताया था। पहले कुछ और था, फिर उसको काटने के बाद एक और सिंप्लीफाई करके मैंने बताया था। तो उस फॉर्मूले को नीचे कमेंट में आपको लिखना है ज़्यादा से ज़्यादा, और जितने लोग लिखेंगे तो मैं समझूंगा कि उतनों का ही सिलेक्शन होने वाला है यहाँ पर, क्योंकि वैसे जो नहीं लिखेंगे उनका भी सिलेक्शन हो सकता है, लेकिन लिख देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, आपका रिवीजन भी हो जाएगा। चलिए बात करते हैं अगले question की। तो अगला question है, पेशी कोशिका में अवायु श्वसन के परिणाम, जो परिणाम होता है आपका, ठीक है, परिणाम से इनका संचय होता है, लैक्टिक अम्ल से होता है, ग्लूकोज से होता है, अल्कोहल से होता है, या फिर एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से होता है। तो भैया जो आ, क्या बोलते हैं, जो होता है ये होता है लैक्टिक एसिड से। देखिए इस पर एक question यहाँ पर ये भी आता है कि जो हमारा जो पेशी है, ठीक है, तो पेशी में क्या होता है, जब हम ज़्यादा काम वर्क कर लेते हैं, उसी से मिलता जुलता question है कि ज़्यादा वर्क कर लेते हैं तो पेन होने लगता है हमारा मांसपेशी। जैसे आप पहले दिन जिम जाओ और ज़्यादा डंबल मार लो तो कल होके आपके हाथ जो है बहुत पेन करेंगे। तो वो क्या होता है, वहाँ पर लैक्टिक अम्ल का ज़्यादा प्रभाव हो जाता है और जमा हो जाता है, जिस कारण से हमको वो पेन होता है। रेशम के उत्पादन में अग्रज देश को बताइए, भारत, चीन, जापान, इंडोनेशिया। तो वह भी है चीन। चीन में जो है रेशम जो है ज़्यादा मात्रा में आ, मतलब उत्पादन किया जाता है। जब हम टेलीविज़न की आवाज़ तेज़ करते हैं तो हमें इसे हम इसे बढ़ा रहे हैं, मतलब इसकी क्या बढ़ाते हैं, आवृत्ति बढ़ाते हैं, पिच बढ़ाते हैं, गुणवत्ता बढ़ाते हैं, या फिर आयाम यानी कि एम्पलीट्यूड बढ़ाते हैं। तो भैया हम इसकी एम्पलीट्यूड को बढ़ाते हैं। क्या बढ़ाते हैं? एम्पलीट्यूड को बढ़ा देते हैं, यानी कि आयाम। दही में उपस्थित अम्ल कौन सा है भैया? ऑक्सैलिक अम्ल होता है, लैक्टिक अम्ल होता है, टार्ट्रिक अम्ल होता है, या फिर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है। तो भैया देखिए हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है नहीं, और टार्ट्रिक अम्ल इमली में पाया जाता है। उसके बाद अगर हम बात करें ग्रेप्स में भी आपको मिल जाएगा ये टार्ट्रिक अम्ल, और लैक्टिक अम्ल जो है दूध में पाया जाता है, तो बनी बात है दही में भी लैक्टिक एसिड जरूर मिलेगा। और ऑक्सैलिक एसिड टमाटर और घास में पाया जाता है। तो ये आपको याद रखना है कि ऑक्सैलिक एसिड का बहुत बार पूछा जाता है कि अगर शर्ट में जंग लग जाए तो आप किस एसिड का यूज़ करोगे उसको छुड़ाने के लिए, तो ऑक्सैलिक एसिड का। और मान लीजिए ऑक्सैलिक एसिड नहीं है तो आप क्या करोगे, टमाटर से भी उसको छुड़ा सकते हो, क्योंकि टमाटर में भी ऑक्सैलिक एसिड पाया जाता है। तो आंसर हो जाएगा लैक्टिक एसिड। अगले प्रश्न की बात करते हैं, कोयला गैस इसका मिश्रण है, यानी कि जो कोयला गैस है किसका मिश्रण है, मीथेन हाइड्रोजन और कार्बन मोनोऑक्साइड, मीथेन हाइड्रोजन और कार्बन डाइऑक्साइड, या फिर मीथेन जलवाष्प कार्बन मोनोऑक्साइड, मीथेन जलवाष्प और कार्बन डाइऑक्साइड। तो इसका आंसर हो जाने वाला है मीथेन हाइड्रोजन और कार्बन मोनोऑक्साइड। अगला प्रश्न है यहाँ पर कि सभी ग्रहों में से इस ग्रह का घनत्व तो सबसे कम है, उस ग्रह का नाम बताइए, मतलब कौन सा ऐसा ग्रह है जिसकी डेंसिटी सबसे कम है, उसका आपको नाम यहाँ पर बताना है। बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून। तो इसका आंसर है शनि। ठीक है, शनि का घनत्व भैया बहुत ही कम है, ऐसा बोला जाता है शनि, शनि जो है समुद्र पे भी तैर सकता है, अगर समुद्र पर रख देंगे तो डूबेगा ही नहीं। अगला प्रश्न है कि इसकी स्थिति के चलते मनुष्य गाय की भांति घास को नहीं पचा पाते हैं। घास में क्लोरोफिल, घास में कीटनाशक, घास में प्रोटीन या घास में सेल्यूलोज। तो भैया घास में जो सेल्यूलोज होता है जिसके कारण से, उसी की उपस्थिति के कारण से मनुष्य जो है गाय की भांति घास को नहीं पचा सकता। और गाय से रिलेटेड एक question और आता है कि गाय जो है जो जुगाली करती है, यानी कि खाना खाने के बाद जब बैठती है तो फिर वो पेट से खाना वापस ला के फिर उसको चबाती रहती है, तो उस दौरान उनके मुँह से कौन सी गैस निकलती है, तो वो निकलती है मीथेन गैस। याद रखिएगा मीथेन गैस निकलती है, कई बार question एग्जाम में पूछा गया है। मुर्गी के अंडे की जर्दी में मौजूद पीला भाग है क्या है, एक कोशीय है या फिर एक से अधिक कोशिका है, एक कोशीय जिसका विभाजन हुआ है या फिर कोशिका ही नहीं है, तो वो है भैया एक एकल कोशीय है वो। ठीक है, तो एक कोशीय हो उसी से जो है पूरे शरीर का निर्माण होता है। इस प्रकार की मृदा गमले, खिलौने और मूर्तियों को बनाने के लिए उपयोग होती है। बलुई मृदा, दोमट मिट्टी या फिर क्ले सॉइल या फिर टॉप सॉइल, यानी कि मृण्मय मृदा और ऊपरी मृदा। तो भैया क्ले जो है सॉइल को यूज किया जाता है, मृदा जो है गमले, खिलौने, मूर्तियां बनाने में यूज में आती हैं। अगला question है, एक कार द्वारा तय की गई दूरी को किससे मापा जाता है? ठीक है, पवन वेग से, वायु दाब मापी से, पथ मापी से या फिर गति मापक से। तो भैया पथ मापी यानी कि ऑडोमीटर जो गाड़ी में मेनली लगा होता है, तो ऑडोमीटर से ही हम इसको नापते हैं।
अगला है कि सोने और चांदी को पिघलाने के लिए सुनार धातु की एक फुकनी के साथ खालिस्तान में लौ निकालते हैं। ज्वाला से सबसे बाहरी क्षेत्र में, ज्वाला के अंतरम क्षेत्र से, ज्वाला के पीला क्षेत्र से, ज्वाला का गहरा क्षेत्र से। तो ये ज्वाला के सबसे बाहरी क्षेत्र से, ठीक है, outer most zone of the flame. पूरी एक ऋतु तक खेत को खाली छोड़ने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? फसल चक्रीकरण, एकाधिक एकाधिक फसलीकरण या फिर क्षेत्र प्रति या फिर मोनोकल्चर। तो इसको हम बोलते हैं क्षेत्र प्रति यानी कि फील्ड फैलो इसको हम बोलते हैं। अगला प्रश्न है कि केंद्रक को किसके द्वारा एक कोशिका द्रव्य से अलग किया जाता है? कोशिका झिल्ली, अंतःप्रदीप्त जालिका, केंद्रिका झिल्ली या फिर कोशिका भित्ति। तो भैया केंद्रक झिल्ली जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है उसके थ्रू जो है हम इसको कोशिका द्रव्य से अलग किया जाता है केंद्रक को। केंद्रक की खोज किसने करी थी? तो भैया केंद्रक की खोज रॉबर्ट ब्राउन ने करी थी। ये भी आपको याद रखना है कि केंद्रक की खोज किसने करी, तो रॉबर्ट ब्राउन ने केंद्रक की खोज करी। अगला प्रश्न है, स्कूटर के साइड मिरर यानी कि किनारे लगे दर्पण में सभी वस्तुओं की छवि दिखाई देती है। वस्तु की तुलना में उनसे बड़ी, वस्तु की तुलना में उनसे छोटी, वस्तु के आकार के बराबर या उल्टी और बड़ी। तो भैया वस्तु की तुलना में छोटी दिखाई देती है। साइड मिरर में आप देखना बड़े से बड़ा ट्रक आपको दिखाई देगा, तो इतने से कांच में, चार इंच के कांच में आपको इतना बड़ा ट्रक दिखाई दे गया, तो बनी सी बात है वो इमेज को छोटा करके कंप्रेस करके आपको दिखा रहा है। अगला प्रश्न है, सभी जीवों के लिए ऊर्जा का परम स्रोत क्या होता है? वायु ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, सौर ऊर्जा या फिर जल ऊर्जा। तो मेनली जो है भैया सोलर एनर्जी सभी जीवों जीवों के लिए जो है ऊर्जा का एक परम स्रोत माना जाता है। वो सुरक्षित क्षेत्र जहाँ जानवर बिना किसी बाधा के अपने प्राकृतिक निवास स्थान में रहते हैं उसको क्या बोलते हैं भैया? जू या फिर अभ्यारण्य, राष्ट्रीय उद्यान या जीव मंडल रिजर्व। तो उसको हम बोलते हैं अभ्यारण्य यानी कि सेंचुरी उसको बोला जाता है। अगला प्रश्न है, अदिश राशि की पहचान कीजिए भैया, दूरी, विस्थापन, बल और वेग। तो इसमें जो है दूरी एक अदिश राशि है, दूरी क्या है? एक अदिश राशि है, और विस्थापन, बल, वेग सभी जो है सदिश राशि है। अगला प्रश्न है कि मेलामाइन जिससे फर्श की टाइल्स बनती है, एक उदाहरण है किसका? थर्मोप्लास्टिक का या थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का, पीवीसी का और पॉलीथीन का। तो ये है भैया थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का एक उदाहरण है मेलामाइन। टाइल्स बनती हैं और प्लेटें भी आती हैं मेलामाइन की, और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर यूजफुल होती हैं इससे बनी हुई। अब अगला question जो है हमारे पास कि एक महिला सूची के रूप में विकसित हो गया लिंग गुणसूत्र का युग, मतलब इसमें पूछा जा रहा है कि गुणसूत्र कैसे होंगे जब वो महिला यहाँ पर आ, मतलब युग्मज बनेगा। तो महिला जब बनेगा तो वो बनेगा भैया एक्स एक्स। देखिए इसका फंडा मैं समझा देता हूँ। मेल में होता है एक्स वाई, फीमेल में होता है एक्स एक्स, ठीक, मेल में एक्स वाई, फीमेल में एक्स एक्स एक्स। तो बनी सी बात है, ये फीमेल से तो आपको एक्स ही मिलना है, फीमेल से हमेशा आपको एक्स मिलेगा। अब क्या होगा कि अगर जो मेल है आपका, मेल से अगर एक्स मिल गया तो वो लड़की बन जाएगी, और मेल से अगर वाई मिल गया तो वो लड़का बन जाएगा। तो एक्स वाई लड़का और एक्स एक्स गर्ल। तो यहाँ पर एक question और उठता है कि लिंग निर्धारण जो होता है जिस गुणसूत्र से, वो किसके गुणसूत्र से होता है, मदर के या फादर के? तो आंसर जाता है फादर के, क्योंकि मदर से हमेशा फिक्स है कि एक्स ही मिलेगा, लेकिन फादर से अगर एक्स मिल गया तो वो लड़की बन जाएगी और वाई मिल गया तो वो लड़का बन जाएगा। तो इसलिए जो लिंग निर्धारण का जो जरिया माना जाता है वो फादर को ही माना जाता है। अगले प्रश्न की बात करें, जीवाणु बीमारियां हैं जो जीवाणु बैक्टीरियल डिसीज क्या है, पोलियो और चिकन पॉक्स, टाइफाइड और टीबी, या फिर दाद और फीताकृमि, या फिर पेचिस या मलेरिया। तो इसका आंसर है टाइफाइड और टीबी। क्या है आंसर? टाइफाइड और टीबी इसका सही आंसर होगा। तापमान की एसआई क्या है, मतलब इकाई, the SI unit of temperature, degree Celsius, degree Fahrenheit, kelvin या फिर जो फ़ारेनहाइट। तो इसका आंसर है केल्विन। केल्विन जो है एसआई इकाई है टेम्परेचर की। अगला प्रश्न है, लोहे की निकासी में कोयले का एक संसाधित उत्पाद खालिस्तान इस्तेमाल में लाया जाता है, मतलब क्या लाया जाता है, कोल, तार, कोक, चारकोल या फिर लकड़ी। तो उसका आंसर है कोक। कोक को यूज किया जाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन समाप्त होते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और जो भी मैंने क्वेश्चन पूछे उसको जरूर आंसर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा आंसर दीजिए और लाइक जरूर कीजिए वीडियोस को। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।